नमस्कार दोस्तों, मैं नीति अंकुर चौधरी अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। और आज फिर मैं आप लोगों के बीच में एक नई वैकेंसी को लेकर आई हूँ, ठीक है, जिसका नाम है रेल कौशल Rail Kaushal Vikas Yojna. ये आपकी एक ऐसी योजना है जिसका आप, जिसमें आपके अट्ठारह दिन की ट्रेनिंग होगी और उस ट्रेनिंग उस ट्रेनिंग को करने के बाद आप कहीं भी ईजिली जॉब पा सकते हो। ट्रेड बहुत सारी है, ठीक है, हर ट्रेड की आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री होगी और सारी जो जो एलिजिबिलिटी है, क्या क्या चाहिए इसमें, सब कुछ फ्री है आपका, इसमें आपको कोई एक पैसा नहीं लगना है। और वीडियो के अंत तक बने रहे, ठीक है। और मैं वीडियो अपनी स्टार्ट करती हूँ। देखो, notice for the application of Rail Kaushal Vikas Yojana training programme under प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने ये Rail Kaushal Vikas Yojna 2011 से स्टार्ट की हुई है। और जो कि नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन का एडवर्टाइज नंबर आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये सात जनवरी को हमारी आउट हुई थी। और जब सारी चीज़ें हम पढ़ लेते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे वगैरह शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग है, यानी कि अट्ठारह दिन की ट्रेनिंग होगी आपकी तीन सप्ताह की, और उसमें आपको सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी। और एक बार ट्रेड देख लेते हैं कौन कौन सी ट्रेड है। ट्रेड है आपकी AC mechanic, bar bending, <coughs> sorry, basics of IT, IT, S C N T, Indian railway, carpenter, communication network and surveillance system, ठीक है, computer basis, consulting, electrical, electric instrumental fitter, और जी आपकी इंस्ट्रूमेंट मैकेनिकल, ओके, मैकेनिस्ट और रेफ्रिजरेटर एंड एसी टेक्निकल और ट्रैक लेइंग और वेल्डिंग। आपकी सभी की जितनी भी ट्रेड होती है सभी की वैकेंसी आउट हो चुकी है। मतलब आपको इसमें ट्रेनिंग दी जाएगी अट्ठारह दिन की, और अट्ठारह दिन की ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री ट्रेनिंग होगी और आपको उसके बाद एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा और उसके बाद आप कहीं भी जॉब पा सकते हो किसी भी आ, किसी भी उस पर जाके, ओके, सेंटर में जाके। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी मांगी है उन्होंने, जो आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए टेंथ पास होनी चाहिए और जो एज है आपकी अट्ठारह से पैंतीस के बीच में होनी चाहिए। Okay, selection method, the percentage percentage marks in tenth will be basis of merit of selection. जो आपका सिलेक्शन होगा स्किल ट्रेनिंग के लिए आपका tenth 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 base selection होगा, ठीक है। और जो अगर आपने सीबीएसई का सीबीएसई से कर रखा है तो सीबीएसई में आपको ये कैलकुलेट करके देखने होंगे अपने मार्क्स, नौ नौ पॉइंट फाइव को आपके जितने मार्क्स हैं उसके मल्टीप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे मिल जाएगा, मैं अभी दिखा दूंगी आपको इसकी वेबसाइट पर जाकर, ओके। और जो फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं आपके सात जनवरी से, और जो offline form shall not be enter, आपका जो फॉर्म है ऑनलाइन फिल होगा, ऑफलाइन बिल्कुल नहीं होगा। और ट्रेड वाइज आपका आपके प्रेफरेंसेस दिया जाएगा कि आपको फर्स्ट में क्या चाहिए, सेकंड में आपको कहाँ करनी है और थर्ड में तीन तीन आपको दिए जाएंगे, ठीक है, ठीक है।
ओके, तीन ट्रेड दी जाएंगी आपको। और आपकी जॉब है candidate impart training under Rail Kaushal Vikas Yojana will have no claim to seek employment on railway on the basis of such training. मतलब आपकी ट्रेनिंग के बाद आप आ, कोई भी व्यक्ति मतलब जो एम्प्लॉय है वो क्लेम नहीं कर सकता कि भाई हमें जॉब चाहिए, बस सिर्फ ये ट्रेनिंग देंगे बिल्कुल फ्री। रिजर्वेशन इसमें नो रिजर्वेशन है। अटेंडेंस आपकी ट्रेनिंग के बीच में 75% अटेंडेंस कंपलसरी है, उसके बाद ही आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। और ड्यूरेशन ऑफ कोर्स 18 दिन का आपका कोर्स होगा। पास क्राइटेरिया आपको अगर ट्रेनिंग में दी उसके बाद आपका टेस्ट होगा और एक प्रैक्टिकल होगा। 55% आपके रिटर्न में, एक रिटर्न में चाहिए और 60% आपके प्रैक्टिकल में चाहिए, ठीक है। ट्रेनिंग के बाद होगा, ट्रेनिंग से पहले कुछ नहीं होगा, सिर्फ टेंथ में, टेंथ की मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। Training will be provide free of cost, जो आपकी ट्रेनिंग होगी फ्री ऑफ कॉस्ट होगी, लेकिन but candidate will have to make their own arrangement for the fooding और लोडिंग। आपको अपने रहने और खाने का अरेंजमेंट खुद करना होगा, सिर्फ वो ट्रेनिंग फ्री देंगे, ओके। और no allowances like daily allowances, यानी कि आपको कोई अलाउंस नहीं दिया जाएगा, ठीक है। आपको ये सब खुद से मैनेज करना होगा। Training only in a day time, जो ट्रेनिंग होगी आपके दिन में होगी, नाइट में नहीं होगी, डे में होगी, ओके। और बाकी इसमें ऐसा कुछ है नहीं। और जो all candidate shall fill up the required information the online form, आपको ऑनलाइन फॉर्म में अपनी सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, ठीक है। आ, उसमें कोई और डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड नहीं करना है। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आप आ, अगर आपका नाम आता है तो आपको ईमेल और फ़ोन नंबर पे आपको भेज दिया जाएगा कि भाई आपका सिलेक्शन हो गया, आप इस दिन अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने के लिए आ जाइए, ओके। उसके बाद आपकी फेब्रुवरी से आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी, ओके। और ये 22 जनवरी तक आ, जो 22 जनवरी 20 जनवरी तक फॉर्म फिल होंगे और 22 जनवरी को आपकी मेरिट लिस्ट लग जाएगी, ठीक है। और जो inform to candidate send to email और एसएमएस आपके दोनों दोनों तरीके से आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और selection selected candidate must possess original document matrix, अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आप अपने डॉक्यूमेंट्स लेके पहुंच जाना, टेंथ की मार्कशीट और उसकी सनद, फोटो आईडी, ठीक है, और आपका एफिडेविट, 10 रुपये का एफिडेविट बनना है आपको, ठीक है। और उसके बाद बस यही जो नॉर्मली डॉक्यूमेंट्स है ये लेके जाने हैं और एक आधी आईडी आपको, ठीक है, photographs and signature, matric marksheet और आपकी डेट ऑफ बर्थ और का मार्कशीट तो टेंथ की मार्कशीट में आ जाएगा। और आपको एक आइडेंटिटी कार्ड या तो आधार कार्ड हो, बैंक की passbook, ration card, PAN card, okay. और एक एफिडेविट लगेगा आपका 10 रुपये का। और मेडिकल सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट किसी भी आप एमबीबीएस डॉक्टर पास से जिसने एमबीबीएस कर रखी है उससे आप अपना मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, नो इशू, इसके लिए कोई इशू नहीं है आपका। और इस इसके लिए आपको कोई सैलरी नहीं दी जाएगी, कोई पैसा नहीं होगा ट्रेनिंग के दौरान, सिर्फ ट्रेनिंग आपको फ्री दी जाएगी हर ट्रेड की, ओके। और बाकी का इसमें कुछ नहीं है। और अगर आप इसकी वेबसाइट पर जाएंगे, ये आपको वेबसाइट मिलेगी, welcome welcome to Rail Kaushal Vikas Yojna, ठीक है। और यहाँ पे जाने के बाद आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल बार करेंगे, ये देखो सबको इस तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है, इन्होंने फोटो भी क्लिक करके लगाए हुए हैं, ठीक है। हर ट्रेड की आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। अप्लाई हेयर, यहाँ पे आप अप्लाई हेयर पे क्लिक करेंगे, ओके, ये ले रहा है। अब आपको यहाँ पे अप्लाई नाउ, अब सारी चीज़ें आपको यहाँ से करनी है, ठीक है। नोटिफिकेशन नंबर ये है आपका, डेट सात जनवरी को स्टार्ट हो चुके हैं, ये एडवर्टाइज नंबर दे रखा है। अप्लाई अगर जिस भी स्टेट से हो आप यहाँ पे आपको अपना स्टेट करना है, ठीक है। ऑल इंडिया इन्होंने दे रखा है, आपका स्टेट जो भी है, इसे मैंने उत्तर प्रदेश इसमें सेलेक्ट किया, ठीक है। इंस्टीट्यूट नेम आप जहाँ भी इंस्टीट्यूट में आप वर्क करना चाहते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे ये है सिंगल टेलीकॉम गाजियाबाद, मैंने ये वाला सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। फिर उसके बाद ना आप यहाँ से सर्च करके देख सकते हैं कि भाई ये कहाँ कहाँ है, ओके, और कहाँ कहाँ इसकी ट्रेड है, ठीक है। ये, ये है कॉन्टेक्ट इन्फॉर्मेशन, ये, ये आप मेल करके भी पूछ सकते हो, ओके। कम्युनिकेशन ये है आपका छः फरवरी, आपकी जो ट्रेनिंग होगी छः फरवरी से लेकर छब्बीस फरवरी तक होगी। अगर आपको ये अप्लाई करना है, ये गाजियाबाद में है, तो यहाँ पे आप अप्लाई का ऑप्शन करेंगे, ठीक है। अप्लाई पे क्लिक करेंगे, ए अप्लाई, थोड़ा नेटवर्क इशू चल रहा है भैया, already don't have an account. तो फर्स्ट आपका कम्युनिकेशन हो गया, ओके। और अभी दो तीन और लेने हैं आपको, ठीक है। उसके लिए एक और सर्च करो आप अपना, और कोई भी सर्च कर लो, झांसी एन ई आर, ओ गाजियाबाद कहाँ है भैया, एन गाजियाबाद नहीं, यहाँ पे भी आप सर्च कर लेते हो, ओके। ये आपका है, ये भी आपका गाजियाबाद में है, यहाँ पे है आपके फिटर और वेल्डिंग, वेल्डिंग की, ओके। और ये हो गई ए, ए, सेकेंड थर्ड, ठीक है। आप इस तरीके सर्च करोगे और फिर अप्लाई करोगे तो आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। आपको और कुछ नहीं करना, कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करना भैया। बड़ी अच्छी आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी आई है, आप इस को आप ये ट्रेनिंग लो, अट्ठारह दिन की ट्रेनिंग है, कोई वो नहीं है, आपको कोई पैसा पे, पे नहीं करना, कुछ नहीं करना, ठीक है। और उसके बाद आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, और सर्टिफिकेट मिल जाएगा तो आप कहीं भी अगर कोई वैकेंसी निकलती है कहीं भी आप उसमें जाके एडजस्ट हो सकते हो, आपको जो पक्का पक्का मिलनी है, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें आप अगर कोई भी पसंद आपको अगर कुछ चीज़ें समझ में ना आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.